प्यारे बच्चों, welcome to my channel. आज हम शुरू करने जा रहे हैं Class10 की Mathematics Exercise 1.1, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 2। देखो बच्चों, so that any positive integers is of the form six q plus one और सिक्स क्यू प्लस थ्री और six q plus five where q is some integer. ठीक है, हमको प्रूफ क्या करना है, एनी पॉजिटिव ऑड इंटीजर। बच्चों यहाँ ऑड होगा, ठीक है, odd integer, odd integer is the form six q plus one, six q plus three और सिक्स क्यू प्लस फाइव की फॉर्म में होना चाहिए। ठीक है, हम इसके लिए क्या करेंगे, Euclid division algorithm use करेंगे। ठीक है, पहले हम एज्यूम कर लेंगे let a be any positive integer. By Euclid division algorithm हम क्या जानते हैं, बाय Euclid division algorithm. बच्चों मैंने शॉर्ट में लिख दिया, अब पूरी तरह से लिख लेना, ठीक है। वी हैव, क्या जानते हैं बच्चों, a equal b q plus r where r is greater than equal to zero but less than b. B जो होगा उससे आर छोटा होगा, लेकिन आर की वैल्यू कहाँ से स्टार्ट होगी, जीरो से स्टार्ट होके लेस देन बी, बी जितना रहेगा उससे एक छोटा होगा। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, इसको बी क्यू प्लस are को किससे कंपेयर करेंगे, सिक्स क्यू प्लस वन और सिक्स क्यू प्लस थ्री और सिक्स क्यू प्लस फाइव से क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे। ठीक है, क्यू क्यू है, ठीक है, बी के जगह पे यहाँ क्या है, देखो यहाँ बी है, यहाँ कितना है सिक्स, बी यहाँ क्या कितना मिला, b equal six. Therefore r का वैल्यू हम हमारा कहाँ से शुरू होगा, देयरफॉर are का वैल्यू कहाँ से शुरू होगा, from zero to up to five, zero one two three four five. क्यों, बी जितना होगा उससे एक कम, बी सिक्स था उससे एक कम, अप टू फाइव तक हम चले। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, आर इक्वल टू जीरो, तब हमारा ए क्या होगा, b q, that means b के जगह पे सिक्स क्यू प्लस जीरो, are के जगह पे हमने क्या लिखा, उसके प्लेस पे जीरो लिख दिया, मतलब हम क्या लिख सकते हैं, a equal six q. When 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 r equal one, a equal क्या लिखेंगे बच्चों, सिक्स क्यू प्लस आर के प्लेस पे हमने वन पुट कर दिया। ठीक है, when r equal two, a equal six q plus two, when r equal three, a equal six q plus three, when r equal four, ए इक्वल क्या होगा बच्चों, six q plus four. When r equal five, a equal क्या होगा बच्चों, प्लेस पे फाइव पुट कर देंगे, ठीक है। अब तुम गौर फरमाना। अब बच्चों उन्होंने हमसे कौन कौन से फॉर्म पूछा है, देखो six q plus one, six q plus three, six q plus five, six q plus one ये वाला, सिक्स क्यू प्लस थ्री ये वाला, सिक्स क्यू प्लस फाइव ये वाला। फ्रॉम वन टू एंड थ्री हमको क्या मिला, फ्रॉम वन टू एंड थ्री हमें क्या मिला, हमने क्या प्रूफ कर दिया, it showed that, it showed that any positive odd integer, क्योंकि बच्चों देखो ये सब ऑड है, वन थ्री फाइव सब ऑड है कि नहीं, odd integers is of the form, form six q plus one और सिक्स क्यू प्लस थ्री और सिक्स क्यू प्लस फाइव, वेयर हमारा यहाँ क्यू क्या है, where q is some integer. बच्चों इजी है ना, वेरी गुड। बच्चों अब हम कर रहे हैं question number three. An army contingent of 616 members is to march behind an army band of 32 members in a parade. Army contingent के मेंबर्स कितने हैं, 616। वो क्या करना चाह रहे हैं, आर्मी बैंड के जो 32 मेंबर्स है उनके पीछे मार्च करके परेड करना चाह रहे हैं। मतलब आपको पता है ना, 15 अगस्त या 26 जनवरी में आपने दिल्ली में परेड करते हुए देखा होगा, वहाँ कैसे परेड करते हैं, एक के पीछे एक लाइन कुछ इस तरह से होते हैं, एक के पीछे एक ठीक इस तरह से वो लोग परेड करते हैं। आपने इस तरह से कभी देखा होगा कि बीच में गैप है और मान लो कि इस तरह से परेड कर रहे हैं, ऐसे कभी देखा है बच्चों? ऐसे आपने कभी नहीं देखा है, एक के पीछे एक होते ही है, है कि नहीं बच्चों? मतलब यहाँ कोई भी गैप नहीं होता, हर जगह फिलअप हो जाता है। आर्मी कंटीजेंट के मेंबर्स और आर्मी बैंड के मेंबर्स अगर एक दूसरे के साथ मार्च करके अगर परेड करना चाहते हैं तो इतने ऐसे कितने कॉलम्स होंगे, मतलब लाइंस कितने होंगे ताकि बीच में एक भी कोई गैप ना हो। ठीक है बच्चों, मतलब हमको क्या फाइंड आउट करना है, what is the maximum number of columns. वो हमको मैक्सिमम नंबर ऑफ लाइंस निकालना है ताकि दोनों एक साथ मार्च कर सके और बीच में कोई भी गैप ना हो। मतलब बच्चों आप समझे मैक्सिमम का मतलब क्या है, Hcf, highest common factor. आप इसमें देखो, इसमें दोनों में बड़ा नंबर वाला कौन सा है, six one six, six one six is greater than thirty two. अब हम क्या करेंगे, Euclid division lemma इस पे यूज करेंगे। ठीक है, अब सिक्स वन सिक्स को हम किससे डिवाइड करेंगे, थर्टी टू से। थर्टी टू जस्ट सिक्सटी फोर, मतलब वन टाइम्स थर्टी टू माइनस करो बच्चों कितने होगा, ट्वेंटी नाइन। ठीक है, अब ट्वेंटी नाइन थर्टी टू छोटा हो गया, सिक्स ऊपर से लाओ, ऊपर से सिक्स लाने से कितना होता है बच्चों, टू नाइन्टी सिक्स। अगर थर्टी टू से डिवाइड करना है तो बच्चों कितने टाइम्स जाएगा, नाइन टाइम्स, ठीक है। नाइन टू जा एटीन, कैरी वन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी एट, मतलब माइनस करो बच्चों एट, मतलब हमारा यहाँ क्या निकल गया आया, अप्लाइंग Euclid division lemma, ठीक है। हमने क्या किया, हमने क्या किया, सिक्स वन सिक्स को थर्टी टू से डिवाइड किया तो क्वोशेंट नाइनटीन निकल के आया, रिमाइंडर कितना एट, यहाँ हमारा रिमाइंडर are कितना आया eight, which is not equal to zero. अब हम क्या करेंगे, we will be continuing the same process until the remainders not become zero. अब हम इस एट से थर्टी टू को डिवाइड करेंगे, ठीक है। थर्टी टू को डिवाइड करो, एट फोर जा थर्टी टू, मतलब थर्टी टू इक्वल टू हम क्या लिख सकते हैं, eight into four plus zero, remainder कितना आया जीरो। हमारे यहाँ रिमाइंडर जीरो आ गया, मतलब जो स्टेप में रिमाइंडर जीरो आता है उसी का भी हमारे लिए क्या होता है Hcf. मतलब हम लिख सकते हैं Hcf किसका, six one six comma thirty two equal to eight. मतलब यहाँ से हम क्या समझे, हमको क्या पूछा है, what is the maximum number of columns. Columns का मैक्सिमम नंबर कितना होगा, आठ। हम लिख सकते हैं the required maximum number of column, columns is eight. इस तरह से हम फाइंड आउट करके लिख सकते हैं। बच्चों अब हम जा रहे हैं question number four. Use Euclid division lemma to show that the square of any positive integer is either of the form thrice m or thrice m plus one for the sum integer m. मतलब Euclid division lemma use करके हमको क्या निकालना बोला है, the square of any positive integer, चाहे इस फॉर्म में हो या इस फॉर्म में रहेगा, वो हमको प्रूफ करके निकालने बोला है, ठीक है बच्चों। हम क्या करेंगे बच्चों, इसके लिए हम एज्यूम कर लेंगे, ठीक है। Let a be any positive integer, a be any positive integer. हम बच्चों क्या जानते हैं, by Euclid division algorithm we have, क्या जानते हैं बच्चों, a equal b cube plus r, और साथ में हम क्या लिखेंगे, where r is greater than equal to zero but less than b, ठीक है बच्चों। अब हम क्या करेंगे, इसको इसके साथ कंपेयर करेंगे, here b equal to three, अगर बी थ्री हो जाए तो हमारा आर का वैल्यू क्या होगा, therefore r equal zero one two, मतलब जीरो से शुरू होके बी जितना है उससे एक कम, बी थ्री था उससे एक कम, जीरो वन टू, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, when R equal to zero, तब हमारा ए क्या होगा, बी, बी के प्लस पे थ्री आ जाएगा, बी क्यू, क्यू क्यू ही रहेगा, प्लस are के प्लस पे हमने क्या पुट किया, जीरो। ठीक है बच्चों, ए इक्वल क्या निकल के आया, थ्री क्यू। हमको क्या बोला है, square of any positive integer. अब हम क्या करेंगे, बोथ साइड स्क्वायर करेंगे, क्योंकि हमको क्वेश्चन पे स्क्वायर की बात कही है। ठीक है, a square nine q square, इसको हम किस तरह से लिख सकते हैं बच्चों, थ्री थ्री क्यू स्क्वायर, इस तरह से निकाल सकते हैं, क्योंकि हमको ए वाला फॉर्म चाहिए, थ्री वाला फॉर्म, इसलिए थ्री हमने बाहर निकाल दिया, इसको एम कह डाला, और हम कहेंगे here m equal three q square equal to क्या है, ये सब इंटेजर है बच्चों। ठीक है, इंटेजर। अब हम क्या करेंगे, when r equal to one, तब हमारा क्या होगा, a equal three q plus one, r के प्लस पे वन पुट कर दिया। ठीक है बच्चों, अब हम बोथ साइड क्या करेंगे, square, three q plus one the whole square. बच्चों ठीक है, a square equal to three q plus one, a plus b whole square form में इसको ब्रेक करना है। Nine q square plus twice a b, a square twice a b, two into a three q into one, वो मतलब वन का मतलब बी है, वन स्क्वायर। ठीक है बच्चों, अब बच्चों देखो a square nine q square plus three two just six q plus one. अब हम क्या करेंगे बच्चों, इन दोनों में से हमारा थ्री कॉमन आ रहा है, थ्री कॉमन ले लो, three q square plus two q, one जैसा है वैसा ही छोड़ दिया। ठीक है, मतलब थ्री ब्रैकेट के अंदर जो है three q square plus twice q, इसको मैंने एम मान लिया। ठीक है बच्चों, अब हम यहाँ पे लिख देंगे क्या, here three q square plus twice q equal to m. ठीक है, ये भी क्या है, बिलोंग्स टू इंटेजर। अब जेड भी लिख सकते हो। ए वाला फॉर्म इस फॉर्म के साथ मैच कर रहा है। ठीक है बच्चों, when r equal to two then a equal to क्या होगा बच्चों, थ्री क्यू प्लस टू। अब हम क्या करेंगे, बोथ साइड स्क्वायर कर देंगे। ठीक है, थ्री क्यू प्लस टू, क्यों स्क्वायर कर रहे हैं बच्चों, हमको क्वेश्चन पे स्क्वायर की बात कही गई है। अब स्क्वायर करने से nine q square two into a b, a का मतलब थ्री क्यू, बी का मतलब टू प्लस टू स्क्वायर। ठीक है बच्चों, nine q square three two जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व क्यू प्लस फोर। अब हमको इसको कैसे लिख सकते हैं बच्चों, nine q square plus twelve q, four को थ्री प्लस वन के फॉर्म में हमने लिख दिया। ठीक है, अब यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, इन तीनों में से थ्री कॉमन ले सकते हैं, three q square four q plus one, a वाला वन ए वाला है, ठीक है बच्चों। अब थ्री एम प्लस वन इस फॉर्म में आ गया, मतलब हम कह सकते हैं here three q square plus four q plus one equal to क्या है, एम, हमने वो मान लिया, equal to belongs to Z, ठीक है बच्चों, बिलोंग्स टू जेड मतलब इंटीजर है, ये सारा का सारा नंबर इंटीजर है, ठीक है बच्चों। अब अब देख लो, थ्राइस एम फॉर्म भी निकल गया, thrice m plus one form भी निकल गया, थ्राइस एम प्लस वन ये फॉर्म भी हमारा आ गया। फाइनली हम क्या लिख सकते हैं बच्चों, from above it showed that the square of any positive integers is either of the form thrice m और thrice m plus one for some integer m, ठीक है बच्चों। इस तरह से हमने प्रूफ करके दिखा दिया बच्चों। Are you getting my point? Very good. तो प्यार से एक बार बोल दो हर हर महादेव। बच्चों अब हम कर रहे हैं question number five, use Euclid division lemma to show that the cube of any positive integer is of the form nine m, nine m plus one और नाइन एम प्लस एट, ठीक है बच्चों। जो भी पॉजिटिव नंबर मिलेगा उसका हम क्यूब करेंगे, ठीक है बच्चों। हम एज्यूम कर लेंगे क्या, let a be any positive integer, we have, हमें क्या पता है, a equal b cube plus r, ठीक है। आर यहाँ क्या है, r is greater than और equal to zero but less than b. अब हम क्या करेंगे, बी क्यूब प्लस जो आर है ना, इसको इसके साथ कंपेयर करेंगे। उसका मतलब यहाँ बी के प्लेस पे क्या है, बी के प्लेस पे नाइन है। अगर हम आर का वैल्यू जीरो से एट तक लेंगे और हर नंबर को क्यूब करेंगे तो बहुत बड़ी वहाँ से इंटीजर निकल के आ जाएगी। इसलिए हम क्या करेंगे, जो नंबर नाइन से डिविजिबल है वो नंबर उसका फैक्टर थ्री से भी डिविजिबल रहेगा। इसलिए हम क्या करेंगे, नाइन न लेते हुए क्या करेंगे, थ्री लेंगे, ठीक है बच्चों। नाइन हम अभी नहीं लेंगे, क्या लेंगे, थ्री। क्यों? ताकि हमको प्रॉब्लम सॉल्व करने में थोड़ी बहुत आसान हो। अगर यहाँ हमारा बी थ्री होगा तो आर कितना होगा, देयरफॉर देयरफॉर are का वैल्यू जीरो वन टू। अब हम क्या करेंगे, पहले आर इक्वल जीरो पुट करके ए का वैल्यू क्या करेंगे, find out, three q plus zero, मतलब यहाँ से क्या निकल के आएगा बच्चों, ए इक्वल थ्री क्यू, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, बोथ साइड क्यूब कर देंगे। क्यों क्यूब कर रहे हैं, क्योंकि हमको क्वेश्चन में बोला गया है cube of any positive integer. A cube कितना होगा, कितना होगा बच्चों, ट्वेंटी सेवन क्यू क्यूब। अब हमको कौन सा फॉर्म में निकाल के ले आना है, नाइन के फॉर्म में, nine into three q cube, ठीक है बच्चों, ऐसे लिख दिया हमने। नाइन इंटू हम क्या करेंगे, थ्री क्यू क्यूब को हम क्या करेंगे, एम मान लेंगे और हम बोल देंगे कि क्या है, m equal three q cube belongs to Z integer number, ठीक है बच्चों। अब नेक्स्ट वाला हम क्या करेंगे, when R equal to one, ठीक है। तब हमारा क्या होगा, a equal to three q plus one. अब हम क्या करेंगे, बोथ साइड पे क्यूब कर देंगे, थ्री क्यू प्लस वन। बच्चों आपको समझ आ रही है हम आर इक्वल वन क्यों लिख रहे हैं, क्योंकि आर का वैल्यू जीरो वन टू इतना तक हमने लिया हुआ है, इसलिए हम आर का वैल्यू वही पुट करेंगे, ठीक है। Three q plus one whole cube को ब्रेक कर देंगे, ठीक है बच्चों। Twenty seven cube plus three into a square three q whole square into one plus three into three q into b square plus one cube, ठीक है बच्चों। अब आप देखो यहाँ से हम हमको क्या कॉमन चाहिए, नाइन। हमको कौन सा फॉर्म में चाहिए, नाइन वाला फॉर्म में चाहिए। अब हम क्या करेंगे, जिस जिससे नाइन कॉमन आता है वो फिगर हम ले लेंगे, ठीक है, कॉमन नाइन ले लेंगे, ठीक है बच्चों। थ्री क्यू क्यूब, नाइन यहाँ से चला गया, three q square, three D जा नाइन चला गया, q plus one, one cube का मतलब वन ही निकल के आता है, मतलब ये सारे को ब्रैकेट के अंदर के जो भी इंटीजर निकलेगा वो सारे को हमने m मान लिया, प्लस वन, ठीक है। हम कहेंगे यहाँ m equal क्या है, m equal three q cube plus three q square plus q, ठीक है बच्चों। When r equal to हमारे a क्या होगा, थ्री क्यू प्लस वन, ठीक है। अब बोथ साइड हम क्या करेंगे, क्यूब करेंगे, थ्री क्यू प्लस वन, बच्चों हमारे यहाँ टू होगा, आर क्या ले लिया टू, तो आर के प्लेस पे हम टू रिप्लेस करेंगे, ठीक है। ए क्यूब, अब बोथ साइड हम क्यूब करेंगे, a cube equal to three q plus two whole cube, ठीक है बच्चों। अब क्यूब के फॉर्मूला पे हम इसको ब्रेक कर देंगे, twenty seven q cube three into three q whole square into two plus three into three q into two square plus two cube, that means b cube. अब हम यहाँ क्या कर सकते हैं, नाइन कॉमन ले लेंगे, ठीक है बच्चों। नाइन कॉमन लेने से यहाँ थ्री क्यू क्यूब, नाइन यहाँ से निकल के आ गया, ठीक है बच्चों। तीन दूना छः, q square plus three three जा नाइन कॉमन में आ गया, टू टू जा four plus two cube that means eight. हम अब लिख सकते हैं thrice m plus eight, where m क्या होगा, ठीक है बच्चों। अब ए वाला फॉर्म भी आ गया थ्राइस एम प्लस एट, और ये सारे डिजिट क्या है, ये सारे डिजिट लास्ट में इंटीजर निकल के आ जाएंगे, ठीक है। अब हम कह सकते हैं, देखो बच्चों, from above it shows that the cube of Any positive integer is of the form 9m comma 9m plus 1 और 9m plus 8। ठीक है बच्चों, इस तरह से हम प्रूफ कर सकते हैं। बच्चों have you understood? Very good. बच्चों अब हम जा रहे हैं question number 6। Himadri has collected 6 to 5 Indian and 3 to 5 international postal stamps. She wants to exhibit this by keeping them in a special heap such that not a single postal stamp remain unexhibited. In how many maximum heaps Himadri will be able to exhibit the postal stamps? बच्चों समझे, बच्चों हिमाद्री ने क्या किया, 625 इंडियन पोस्टल स्टैम्प और 325 इंटरनेशनल पोस्टल स्टैम्प कलेक्ट किया। कलेक्ट करने के बाद उसने क्या किया, उस उन पोस्टल स्टैम्प को इस तरह से एग्जीबिट करना चाहा, मतलब एक भी छूट ना जाए और उनका हिप बनाए। हिप का मतलब आपको पता है ना, हिप वो बच्चों एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक रख के मतलब उस तरह के कुछ पिलर टाइप का बनाना है और इस तरह से रखना है कि ताकि एक भी वो पोस्टल स्टैम्प छूट ना जाए। तो हमको पूछा गया है in how many maximum heaps, उस तरह के मैक्सिमम हीप वो कितने बना सकती है ताकि एक भी पोस्टल स्टैम्प छूट ना जाए। बच्चों आप अगर क्वेश्चन पे फोकस डालोगे तो देखोगे मैक्सिमम हीप पूछा गया है। मैक्सिमम हीप का मतलब क्या होता है, Hcf होता है। हियर हम क्या लिख सकते हैं, हमें क्या फाइंड करना है, HCF. Here 6 to 5 is greater than 3 to 5। अब हम क्या करेंगे, 3 टू 5 से 6 टू 5 को डिवाइड करेंगे। ठीक है बच्चों, देखो बच्चों 3 टू 5 का दुगना ज़्यादा हो जाएगा, 1 टाइम्स जाएगा। ठीक है, 3 2 5 माइनस करो बच्चों 0 0 3। बाय Euclid division lemma हम क्या कर लिख सकते हैं, 6 2 5 equal to 3 2 5 into 1 plus remainder 300। Here r equal to, here r equal to कितना लिखेंगे, 300 which is not equal to 0। अब हम क्या करेंगे, इस 300 से 3 2 5 को डिवाइड करेंगे। ठीक है बच्चों, 301 जा 325, 325 इक्वल टू हम क्या लिख सकते हैं, 300 इंटू वन प्लस 25। यहाँ हमारा जो रिमाइंडर है 25 which is not equal to 0 and it will be continuing until the remainder not become 0। ठीक है बच्चों, अब 25 से हम किसे डिवाइड करेंगे, 300 को। ठीक है ना, 25 वन जा 25। ठीक है बच्चों, कितना निकल गया है, 50। ठीक है, 50, 25 टू जा 50, मतलब हम कह सकते हैं 300 इक्वल टू 25 इंटू ट्वेल्व, क्वेश्चन को हमें हमेशा पीछे लिखना होगा, plus zero, because here remainder is zero. जब रिमाइंडर जीरो हो जाता है उसी स्टेप का जो बी होता है वही हमारे लिए क्या होता है बच्चों, वही हमारे लिए Hcf होता है। उसी स्टेप का बी कितना है 25। देन हम कह सकते हैं Hcf किसका 625 और 325 का Hcf कितना है 25। ठीक है बच्चों, हम अंत में क्या लिखेंगे, मैक्सिमम नंबर ऑफ हिप्स कितने होंगे बच्चों 25। यही this is the our required solution. बच्चों समझे, वेरी गुड। बच्चों अब हम करेंगे question number 7। The length of two ropes are 64 centimetre and 80 centimetre respectively. दो रस्सी का जो लेंथ है एक का है 64 सेंटीमीटर, दूसरा का है 80 सेंटीमीटर। ठीक है, equal length of segments from both the ropes are required to be cut out. दो रोप से हम क्या करेंगे, इक्वल लेंथ कट आउट करके निकालने वाले हैं। ठीक है, what will be the maximum length of such segment that are cut from both the ropes without remaining. अब हमको क्या फाइंड आउट करना है, दोनों रोप का मैक्सिमम लेंथ निकालना है ताकि एक छोटी सी छोटी पीस भी वहां से छूट ना जाए। ठीक है बच्चों, मैक्सिमम लेंथ that means हम क्या समझेंगे, Hcf। देखो बच्चों, here 80 is greater than obviously 64। 64 से 80 को डिवाइड करेंगे, 64 जा 64, यहाँ से कितना निकल के आता है, इधर 6 इधर 1, 16। 16 से किसको डिवाइड करेंगे, 64 को। ठीक है बच्चों, 16 4 जा 64, दैट मीन्स यहाँ रिमाइंडर निकल के आ गया। देखो बच्चों, by Euclid division lemma we have क्या करेंगे, 80 इक्वल टू फर्स्ट टाइम क्या लिखेंगे, 64 इंटू वन, रिमाइंडर कितना था यहाँ 16, here r equal to 16 which is not equal to 0। Again हमने क्या किया, 16 से 64 को डिवाइड किया, 64, 64 को हमने किससे डिवाइड किया, 16 से, 16 इंटू 4 प्लस रिमाइंडर हमारा 0 निकल के आ गया, मतलब r इक्वल टू यहाँ क्या आया, 0। R जब 0 निकल के आता है उसी स्टेप का b क्या होता है, Hcf, Hcf किस किस का, 80 और 64 का कितना निकल के आया, 16। मतलब क्या है बच्चों, 80 and 64 both are divisible by 16। समझे बच्चों, वही होता है HCF, highest common factor. Then finally we can write maximum length of rope, length of ropes क्या होंगे, 16 सेंटीमीटर। समझे बच्चों, and this is the required answer. बच्चों आपको ये पूरी तरह से वीडियो देखना है विदाउट एनी स्किपिंग और इसको शेयर करना है एज फार एज पॉसिबल। ठीक है बच्चों।